हेलो, नमस्कार दोस्तों, आदाब, सत श्री अकाल। स्वागत है आपका अपने YouTube channel Krishna Gurukul family में। दोस्तों, आज सुबह सुबह बहुत बड़ी एक गुड न्यूज़ है। ये देखिए दोस्तों, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया में निकली है बहुत बड़ी भर्ती। ठीक है, तो सबसे पहले जान लेते हैं कि इसमें क्या क्या क्वालिफिकेशन है, क्या क्या मांगा हुआ है, कौन एलिजिबल है, कौन नहीं है। ठीक है, तो उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट भी कीजिए। ठीक है दोस्तों, तो देख लेते हैं दोस्तों, ये है RBI reserve bank of India की जो पोस्ट है वे आई हैं। ठीक है, इनकी जो टोटल पोस्ट हैं दोस्तों वो है 950 और एम्प्लॉयमेंट नोटिफिकेशन होगा आरबीआई असिस्टेंट 2022 नोटिफिकेशन। ठीक है, बैंक की जॉब है और पे स्केल यानी कि सैलरी की अगर हम बात करें तो ये चौदह हज़ार छः सौ पचास बेसिक पे है, शुरुआती पे है। ठीक है, उसके बाद ये देख लेंगे इसकी website W W R B I dot O R G dot in. ठीक है, ये इसकी वेबसाइट है। ठीक है, इस पे वर्क प्लेस होगा ऑल इंडिया कहीं की भी। ठीक है, तो इससे पहले जान लेते हैं कि कब हम फॉर्म फिल कर सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, starting days of online submission application सत्रह दो दो हज़ार बाईस से ये फॉर्म भरने शुरू होंगे। ठीक है, और कब तक भरे जाएंगे? आठ तीन आठ मार्च दो हज़ार बाईस तक। ठीक है, एग्जामिनेशन हेल्ड ऑन मार्च में ही रहेगा छब्बीस और सत्ताईस। ये तो और भी अच्छी बात है दोस्तों, क्योंकि उन्होंने पूरा क्लैरिफाई किया है कि छब्बीस और सत्ताईस मार्च को पेपर होंगे। ठीक है, उसके बाद एडमिट कार्ड भी जल्दी हफ्ते के भर में ही आ जाएंगे। ठीक है, उसके बाद इसकी क्वालिफिकेशन देख लेते हैं या फीस देख लेते हैं। फीस में क्या क्या है दोस्तों, जनरल ओबीसी या ईडब्ल्यूएस के लिए चार सौ पचास रुपये है, S C S T P W D के लिए पचास रुपये फीस है only. Exam fees through online mode कटेगी। ठीक है दोस्तों, आप देख लेते हैं कि इसमें एज क्या क्या मांगी हुई है। Candidates age limit should be minimum बीस साल हो या मैक्सिमम अट्ठाईस साल हो, बीस साल से अट्ठाईस साल तक इसको भर सकते हैं। ठीक है, ये जो ईयर है ये माना जाएगा एक बारह दो हज़ार इक्कीस से। ठीक है, एज रिलेशन होगा, रिलैक्शन होगा S C S T O B C P W P W D के लिए। ठीक है, अब देख लेते हैं कि इसमें eligibility criteria detail of RBI government. ठीक है, तो क्या क्या है, ग्रेजुएट होनी चाहिए, विद पचास परसेंट मार्क्स होने चाहिए, ठीक है, उसकी नॉलेज भी होनी चाहिए। Assistant of word processing on computer, computer की भी नॉलेज होनी चाहिए। टोटल पोस्ट मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि 950 पोस्ट है, ठीक है। और देख लेते हैं और इन्होंने क्या क्या मांगा हुआ है, ठीक है। आरबीआई असिस्टेंट एग्ज़ाम, एग्ज़ाम का पैटर्न, ये दोस्तों सबसे बड़ी बात है कि इसमें पैटर्न भी दिया हुआ है। टोटल मार्क्स होंगे 100 नंबर का, टोटल क्वेश्चन भी 100 आएंगे, ठीक है, यानी कि एक नंबर का एक क्वेश्चन, ठीक है। टाइम ड्यूरेशन होगा एक घंटा, ठीक है। उसके बाद सिलेबस देख लेते हैं। सब्जेक्ट का नेम इंग्लिश, न्यूमेरिकल, इंग्लिश आएगी, न्यूमेरिकल आएंगे, एलिजिबिलिटी, रीजनिंग और एबिलिटी, ठीक है। इसके बाद देख लेते हैं असिस्टेंट main written exam pattern होगा, टोटल 100 मार्क्स का होगा, टोटल क्वेश्चन 200 नंबर के, टाइम ड्यूरेशन 135 का, ठीक है। अब इसके बारे में देख लेते हैं, इंग्लिश हो गया, न्यूमेरिकल है, एलिजिबिलिटी, रीजनिंग, जनरल अवेयरनेस और कंप्यूटर भी आएंगे, ठीक है दोस्तों। तो ये थी आज की हमारी नई अपडेट। अगर आप वीडियो, अगर आप चैनल पर नए हैं तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट भी कीजिए दोस्तों। और हमारा जो नोटिफिकेशन है वो हम टेलीग्राम पर भी डाल देते हैं। अगर आप।